qatar में आठ भारतीयों को सुनाई मौत की सजा, तो वहीं विदेश मंत्रालय ने कहा कि हम मृत्युदंड के फैसले से बेहद स्तब्ध हैं। अरब देश qatar में आठ भारतीयों को फांसी की सजा सुनाई गई। इन सभी पर जासूसी का आरोप है। qatar में आठ महीने पहले भारतीय नौसेना के आठ पूर्व अधिकारियों को जासूसी करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। ये गिरफ्तारी पिछले साल सितंबर में हुई थी और अब सजा का ऐलान किया गया है। इस मामले में भारतीय विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर कहा कि मौत की सजा के फैसले से हम बेहद हैरान हैं। विस्तृत फैसले का इंतजार किया जाएगा। विदेश मंत्रालय ने कहा कि हम परिवार के सदस्यों और कानूनी टीम के संपर्क में हैं और सभी कानूनी विकल्प तलाश रहे हैं। इस मामले को बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं और इस पर बारीकी से नजर रख रहे हैं। सभी काउंसलिंग और कानूनी सहायता देना जारी रखेंगे। फैसले को qatar के अधिकारियों के सामने भी उठाएंगे। बता दें कि मंत्रालय ने फिलहाल कार्रवाई की गोपनीय प्रकृति के कारण इस समय कोई और टिप्पणी करना उचित नहीं समझा। जिन भारतीय ऑफिसरों को मौत की सजा सुनाई गई है, वह सभी ऑफिसर भारतीय नौसेना में अलग अलग पोस्ट पर काम कर चुके हैं। उनके ऊपर इजरायल के लिए जासूसी करने का आरोप है। इन आठ लोगों में प्रतिष्ठित ऑफिसर भी शामिल हैं, जिन्होंने कभी प्रमुख भारतीय युद्धपोतों की कमान संभाली थी। फिलहाल Dahra global technologies and consultancy service के लिए काम कर रहे थे। ये एक प्राइवेट फर्म है जो qatar के सशस्त्र बलों को ट्रेनिंग और इससे जुड़ी सर्विस मुहैया करती है। इन आठों पूर्व नौसैनिकों के नाम हैं captain Navtej Singh Gill, captain Birendra Kumar Verma, captain Saurabh Vashisht, commander Amit Nagpal, captain Purendu Tiwari, commander Sugunakar Pakala, commander Sanjeev Gupta और सेलर रागेश। इन सभी को जासूसी के आरोप में पूछताछ करने के लिए इनके स्थानीय निवास से गिरफ्तार कर लिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इन आठ भारतीयों की जमानत याचिकाएं कई बार खारिज कर दी गई हैं। qatar के अधिकारियों ने उनकी हिरासत बढ़ा दी और गुरुवार को qatar की अदालत ने इन आठ भारतीयों को फांसी की सजा सुनाई। रिपोर्ट्स के मुताबिक मामले को अब भारतीय एजेंसियां उच्चतम स्तर पर भी उठा रही हैं, लेकिन qatar सरकार इस मुद्दे पर नरमी के कोई संकेत नहीं दिखा रही है। ये भी बताया जा रहा है कि इन पूर्व भारतीय नौसेना अधिकारियों को पाकिस्तान खुफिया एजेंसियों की ओर से फंसाए जाने की आशंका है।